हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और ये देखिए आपका आ गया लोकगीत का संपूर्ण MCQ और ये part 7 है, यानी क्लास, क्लास जो है आपका ये 63 क्लास है। तो दोस्तों यहाँ जो है आपका ये लोकगीत का ये पार्ट समाप्त हुआ। और मैं एक बात बोल दूं कि ये जो संपूर्ण क्लास हो गया ना, अब कि इसके आगे आपका ये शिष्ट गीत का क्लास होगा, ठीक है। शिष्ट के भी गीत के बाद आपका संपूर्ण क्लास एकदम टोटली तरह से ख़त्म हो जाएगा। और संपूर्ण क्लास का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए, ठीक है, संपूर्ण क्लास का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए सारा क्लास हो गया with MCQ, total class, total class free कराए जा रहे हैं ad Jharkhand classes के द्वारा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स, विद्यार्थी, मेरे बहुत सारे विद्यार्थी जो हैं जिनका आर्थिक स्थिति बहुत ही ख़राब है, जस्ट उनके लिए ये ad Jharkhand classes एकदम हाजिर है। क्यों भाई? तो सारे क्लास फ्री हैं, है ना, सारे क्लास फ्री हैं। और लेकिन जब आप पीडीएफ खरीदना चाहते हैं तो पीडीएफ का जो प्राइस है ओनली 299 रखा हुआ है, ओनली nagpuri। अगर आप साथ में झारखंड का लेते हैं तो ये झारखंड प्लस, देखिए झारखंड का 199 है, लेकिन अगर साथ में लेते हैं, ठीक है, nagpuri और झारखंड साथ में लेते हैं तो आपका ओनली 399 लगेगा, ठीक है। ये दो चार दिन में जो ये पीडीएफ का प्राइस है 299 से 399 होने वाला है, ठीक है। तो आप देखिए आपका जो ऑफर है ये ऑफर बस कुछ ही दिनों के लिए है। यहाँ देख लीजिए कि झारखंड प्लस nagpuri दोनों का संपूर्ण हैंड रिटन नोट्स अगर खरीदना चाहते हैं, ठीक है, तो ओनली 399 में अभी ऑफर प्राइस चल रहे हैं, ऑफर चल रहे हैं, आप जल्दी खरीदें, ठीक है। और नहीं तो आप अगर नहीं खरीद सकते तो आप क्लास देकर नोट्स बनाइए, ठीक है। तो ये लोकगीत का जो है संपूर्ण क्लास का ये part 7 है, ये हम लोग MCQ चलिए देखते हैं, क्लास 63, ठीक है। तो चलिए जो प्रथम क्वेश्चन है, क्वेश्चंस, पहला क्वेश्चंस क्या बोलता है कि बारह मासा, ठीक है, बारह मासा कौन तरह का गीत है के? तो बारह मासा किस प्रकार का गीत है? तो यह ऋतु गीत है, ठीक है। हम लोग बचपन में ही पढ़े हैं, बचपन में कहने का मतलब कि part 1 में ही हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। part 2 में, part 1, अ, जो क्लास है 6 महीना पहले ही करा दिया गया था कि लोकगीत कौन कवि क्या परिभाषा दिए हैं, तो वो part 1 अपलोडेड है ऑलरेडी 6 महीना पहले ही, तो वो वीडियो अवश्य देख लेंगे। और कोई भी वीडियो, ठीक है, अगर आप वीडियो नहीं देखे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है, nagpuri ऑल करके लिखा हुआ होगा, टोटल फ्री कोर्स है, ठीक है। आप ये क्लास वाइज देख सकते हैं, 1 से लेकर एकदम अभी 63 तक क्लास हो चुके हैं, ठीक है। चलिए, तो आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो गया ऋतु गीत है। होली कौन मैतका कर गीत आहे? तो होली किस प्रकार का गीत है? तो भाई ये भी क्या है, ऋतु गीत है, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, धरती पूजा, 3 नंबर प्रश्न, धरती पूजा और सरहुल पर्व कौन तरह कर गीत अहकै? तो ये जो है कौन तरह का गीत है? तो ये देखिए व्रत संबंधी गीत है। ये हमेशा हम आपको बताते हैं व्रत संबंधी गीत से प्रश्न आएगा तो भाई सारे प्रश्न mcq बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको सारे पढ़ने हैं, ठीक है। आपको जितना क्लास कराए वो करने हैं, वन लाइनर कराए वो आपको रट लेने हैं, mcq करा रहे हैं वो आपको रट लेने हैं, ठीक है। और एक लोकगीत का जैसे कि बाल गीत का, ठीक है, संस्कार गीत का, कुछ कुछ गीत होते हैं, विवाह गीत का, वो खुद से देख लेने हैं, ठीक है। अगर आपके पास बुक है तो आप गीत को देख लेंगे, because गीत कितना बताएंगे हम आपको, लेकिन जो इंपॉर्टेंट नोट्स होता है ना, ठीक है, गीत तो अपने पढ़ने पड़ेंगे और कुछ गीत पढ़ा भी दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ जो है एकदम लास्ट हो गया गीत, एकदम जितना आ सकता था एकदम इसका धज्जियाँ उड़ा दिया गया है गीत का, ठीक है। तो एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। तो चौथा नंबर जो आपका प्रश्न है, चौथा नंबर प्रश्न क्या है, झंझाइन गीत कौन मृतका कर गीत है? तो झंझाइन गीत किस प्रकार का गीत है, ठीक है, तो जल्दी बताइए मुझे। तो ये संस्कार संबंधी गीत है। नेक्स्ट पांचवा नंबर प्रश्न क्या बोलता है भाई, गौना और लियावन जन्म से मरण तक किस प्रकार का गीत में ये आता है? तो ये गौना और लियावन ये संस्कार ही गीत है, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। 6 नंबर प्रश्न देखते हैं हम लोग, रोपनी कौन प्रकार का गीत है? रोपनी किस प्रकार का गीत है, ठीक है, मतलब कि ये रोपनी जो होता है किस प्रकार का रोपनी में गीत गाया जाता है, तो ये क्रिया संबंधी गीत है। किस प्रकार का गीत है रोपनी? कृषि कार्य वगैरह वगैरह, अभी जो धान रोपाई होता है ये सब में जो गीत गाया जाता है वो सब किस प्रकार का गीत होता है, तो कृषि कार्य, यानी कि वो क्रिया में आ जाता है, ठीक है, तो ये क्रिया संबंधी गीत है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट आपका जो है 7 नंबर प्रश्न है, झूमर और निर्गुण में किस प्रकार का गीत आता है या फिर भाव मिलेला, ठीक है, झूमर और निर्गुण में, तो इसमें कौन सा राग आता है, तो ये विविध यानी विविध यानी सम्मान्य गीत में ये सब आते हैं। नेक्स्ट, गुदवा गुदना गुदवाते समय, 8 नंबर प्रश्न क्या है, मैं स्टूडेंट का समय नहीं बर्बाद करना चाहता हूँ, क्योंकि देखिए भाई स्टूडेंट्स अगर हम चारों ऑप्शन बोलने लगे तो उसमें तो स्टूडेंट का बहुत समय बर्बाद हो जाएगा ना। तो आप सेट लीजिएगा तो जब पीडीएफ खरीदिएगा तो खुद पता चल जाएगा, ठीक है, तब सेट खरीदेगा तो आप उसमें सेट लगा सकते हैं। तो टोटली टाइम बर्बाद करना मेरे लिए नहीं लगता है कि वो अच्छा है, इसलिए मैं एक ही बताता हूँ। ऑप्शन तो 4 रहते हैं लेकिन एक ही बताता हूँ, ठीक है। तो गुदना गुदवाते समय किस प्रकार का गीत गाया जाता है, ठीक है, तो ये गुदना गुदवाते समय किस प्रकार का गीत गाया जाता है भाई, तो देखिए ये विविध गीत में ही गुदना गुदवाने। हाँ एक बात, तो विविध गीत में तो आ ही गया, लेकिन जो गुदना गुदती है उसे क्या कहा जाता है, शाखा, मलारिन, दोनों या फिर कोई नहीं। अगर आपको पता है, अगर आप क्लास में किए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेंगे ये बात, ठीक है। 9 नंबर प्रश्न है, nagpuri में सोहर गीत को और का कहल जाइला, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, यानी कि झांझाइन गीत कहल जाइला, ठीक है। नेक्स्ट 10 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा क्षेत्र किसी प्रथा नहीं के बराबर है। नागपुरी भाषा क्षेत्र में किसकी प्रथा नहीं के बराबर है? ठीक है, कहने का मतलब है कि कौन प्रथा जो है अभी जो प्रचलित नहीं है, कौन प्रथा नहीं के बराबर चल रहा है। ठीक है, तो जल्दी बताइए भाई क्या हो जाएगा? तो भाई गौना। ठीक है, नेक्स्ट 11 नंबर प्रश्न है, बारह मासा गीत कैसन मधे कर गीत आके, किस प्रकार का गीत है बारह मासा गीत भाई? तो बता दीजिए, बारह मासा जो गीत है आपका हो जाएगा सही आंसर ऋतु गीत है। 12 नंबर प्रश्न, लोक संगीत के क्षेत्र में कौन से गीत का विशेष महत्व दिया गया है? ठीक है, लोक संगीत के क्षेत्र में प्रश्न देखिए, प्रश्न को सुनिए अच्छे से, ये सब सारे चीज़ आपको बता दिया गया है। लोक संगीत के क्षेत्र में कौन से गीत का सबसे महत्व, महत्व विशेष महत्व दिया गया है? तो सावन गीत का। ठीक है, कौन गीत का? सावन गीत का। ठीक है, कौन गीत का सबसे ज़्यादा महत्व दिया गया है? सावन गीत का अत्यधिक महत्व दिया गया है। नेक्स्ट 13 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, देख लेते हैं। और ये आपको mcq कैसा लग रहा है, ठीक है, कैसा सेट लग रहा है, ये अवश्य आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। 13 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, सावन के अधिकांश गीतों का आधार क्या है? सावन के अधिकांश गीतों का आधार क्या है? तो ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, प्रेम है। ठीक है, 14 नंबर प्रश्न क्या कहता है, नचनी नचाने की प्रथा निम्न में से किसमें है? नचनी नचाने की प्रथा निम्न में से किसमें है? तो ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, होली में है। ठीक है, 15 नंबर प्रश्न क्या है, फगडोल होली कर कितना दिन बादे मनावल जाइला? हो फगडोल जो है होली कर कितना दिन बाद मनाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न है आपका 16 नंबर प्रश्न, फगुआ क्या है? यानी कि फगुआ किस प्रक-, किस प्रधान का गीत है के, या फगुआ सबसे ज़्यादा कौन गाते हैं? तो देख लीजिए ये 16 नंबर प्रश्न जो है फगुआ पुरुष प्रधान गीत आहे। ठीक है, फगुआ में जो गीत गाया जाता है। नागपुरी क्षेत्र में कौन वाद्य यंत्र का स्थान नहीं है? नागपुरी क्षेत्र में 17 नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी क्षेत्र में कौन वाद्य यंत्र का स्थान नहीं है? तो बीना का। ठीक है, बीना नहीं बीन, बीन जो हम लोग नागिन धुन जिससे बजाया जाता है, बीना अलग चीज़ है और बीन अलग चीज़ है, तो ये बात आप याद रखेंगे। तो बीन जो है ये नागिन धुन बजाने वाला है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। डमकच को कितने प्रकार में बांटा जाता है? डमकच को कितने प्रकार में बांटा जाता है? तो ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा 2, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट 19 नंबर प्रश्न क्या कहता है, डमकच विवाह के कितने दिन बाद गाया जाता है? मतलब कितने दिन पहले ही गाया जाता है। ठीक है, तो कितने दिन पहले गाया जाता है डमकच विवाह के? तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, 15 दिन पूर्व से ही, विवाह के पूर्व से ही डमकच स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट चलिए 20 नंबर प्रश्न क्या कहता है, डमकच स्त्री प्रधान या पुरुष प्रधान गीत आहे? तो ये कौन प्रधान है? तो ये ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि ये स्त्री प्रधान गीत है डमकच। नेक्स्ट 21 नंबर प्रश्न क्या कहता है, विवाह गीत कौन प्रधान कर गीत है? विवाह गीत कौन प्रधान कर गीत है? तो विवाह गीत सबसे ज़्यादा कौन गाते हैं? तो ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा सही, स्त्री लोग, महिला लोग, औरत लोग। ठीक है। नेक्स्ट 22 नंबर प्रश्न है, उदासी गीत कब गावल जाइला? तो उदासी गीत कब गाया जाता है? जब गर्मी से आदमी ग्रस्त हो जाता है, अस्त व्यस्त हो जाता है ना, इसमें वाद्य यंत्र तीव्र नहीं बजते हैं, एकदम स्लो मोशन में बजते हैं, धीमी आवाज़ में बजते हैं। तो ये कब गाया जाता है? ऑप्शन नंबर इसका सी, जेठ और बैसाख दोनों में, यानी कि जेठ यानी कि जून, बैसाख यानी कि मई, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा। चलिए 23 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। उदासी गीत में वाद्य यंत्र किस प्रकार से बजावल जाइला? तो धीरे धीरे, ठीक है, धीरे धीरे और कोमल मधुर आवाज में, यानी कि बी और सी दोनों हो जाएगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा। ठीक है, यानी कि जो ये उदासी गीत का वाद्य यंत्र जो बजता है कोमल मधुर और धीरे धीरे बजता है, तीव्र आवाज में नहीं बजता है उदासी। 24 नंबर प्रश्न, उदासी कौन से प्रधान कर गीत आहे? तो ये जो उदासी है किस प्रकार का गीत है? तो पुरुष प्रधान गीत है। 25 नंबर प्रश्न है, पावस गीत कब गावल जाइला? पावस गीत कब गावल जाइला? तो इस जो इसका सही आंसर हो जाएगा आषाढ़ में। ठीक है, पापा आए, ठीक है, पापा आए से याद रखिएगा पावस आषाढ़। पावस केकर द्वारा गावल जाइला, यानी किसके द्वारा गाया जाता है, कौन प्रधान कर गीत आहे। ठीक है, तो ये सब आपको याद रख लेने हैं कि किस प्रकार से गाया जाता है, और ये आपके लिए छोड़ा गया है क्योंकि ये सारे चीज़ आपको बता दिया गया है। ठीक है, ये आप ये प्रश्न का आंसर आप करेंगे, क्योंकि अगर आप 1 से लेकर एकदम 6 तक आप क्लास नहीं देखे हैं तो आप जरूर देख लेंगे। पावस कौन प्रधान कर गीत है कि मतलब किस प्रधान का गीत है, मतलब कि महिला प्रधान है या पुरुष प्रधान है, ये आप जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ये बताएंगे, ये आपके लिए छोड़ा गया है। ठीक है, चलिए 27 नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। पावस गीत राग के धुन लय एक हो जाता है। जो पावस गीत का राग होता है उसका लय और धुन एक हो जाता है। पावस गीत में प्रायः वर्षा ऋतु में कौन रस का भाव मिलता है? पावस गीत में प्रायः वर्षा ऋतु में कौन रस मिलता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा तीनों, यानी वीर, विरह और श्रृंगार रस तीनों मिलता है। 28 नंबर प्रश्न क्या कहता है, अंगनई गीत कौन प्रधान कर नृत्य संगीत आहे? तो अंगनई गीत किस प्रकार का गीत है? अंगनई गीत ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, ए और सी दोनों, यानी कि ए और सी दोनों, यानी ये देखिए महिला और स्त्री दोनों वही होता है, तो दोनों ऑप्शन यहाँ दिया गया है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 29 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, अंगनई गीत कौन पर्व के अवसर पर गावल जाइला? अंगनई गीत कौन पर्व के अवसर पर गावल जाइला? तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, ए और बी, यानी कि कर्मा और जितिया के अवसर पर। झूमर कई प्रकार का होवेला। झूमर कितने प्रकार का होता है? तो ये 3 प्रकार का होता है। कौन कौन? मर्दानी झूमर, ठीक है, आगे हम आपको बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट, मर्दानी झूमर कौन प्रधान कर गीत है? तो मर्दानी से ही पता चल रहा है कि पुरुष प्रधान है। मर्दानी झूमर, जनानी झूमर और बंगला झूमर, ये तीन प्रकार के गीत होते हैं, है ना। तो मर्दानी झूमर ये जो है मर्दाना से ही पता चलता है कि ये पुरुष प्रधान गीत है। मर्दानी झूमर में बाजा किस प्रकार बजता है? एकदम ऊंचा स्वर, तीव्र और नृत्यवाद के साथ ओज गुण, यानी कि सभी ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट 33 नंबर प्रश्न, मर्दानी झूमर कौन रस, मर्दानी झूमर में कौन रस कर भाव मिलेला? सबसे ज़्यादा जो है मर्दानी झूमर में किस प्रकार का रस भाव मिलता है? तो 33 का हो जाएगा बी, 33 का हो जाएगा बी, ठीक है, वीर रस, यानी कि वीर गाथा होता है, ठीक है, वीरों का जोश जगाने वाला इसमें गाथा होता है, गीत होता है। 34 नंबर प्रश्न है, जनी झूमर कौन प्रधान कर गीत है? जनी झूमर किस प्रकार का गीत है? तो जनी झूमर, जनी से ही पता चल रहा है कि ये जनी यानी कि स्त्री यानी कि महिला है, तो ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है, यानी कि महिला प्रधान गीत है। जनी झूमर कौन से पर्व के अवसर पर गावल जाता है? ठीक है, तो कौन से पर्व के अवसर पर गावल जाता है? यानी कि कर्मा जितिया, नहीं, ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, ठीक है, यानी जनी झूमर जो है कर्मा और जितिया के अवसर पर गाया जाता है। बंगला झूमर कौन प्रधान कर गीत है? तो बंगला झूमर जो है किस प्रकार का गीत है? 36 नंबर प्रश्न आपका क्या बोल रहा है? तो ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा कि बंगला झूमर जो है आपका पुरुष प्रधान गीत है। धरती पूजा कब मनावल जाइला? धरती पूजा कब मनावल जाइला? तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, चैत्र बैसाख में, यानी कि ए और बी दोनों हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए 38 नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। धरती पूजा क्यों की जाती है? तो ये अच्छी फसल के लिए खेती करने से पूर्व किया जाता है, ठीक है। 39 नंबर प्रश्न है, फूलों का पर्व के के कहा जाएगा, माने फूलों का पर्व किसे कहा जाता है? ठीक है, फूलों का पर्व किसे कहा जाता है? सरहुल को। नेक्स्ट 40 नंबर प्रश्न है, करम पूजा कर समय कितना घंटा तक करम गीत गांव में गूंजेला? करम पूजा कर समय कितना घंटा तक करम गीत गांव में गूंजेला? तो ये ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, 36 घंटा तक ये गूंजता है। 41 नंबर प्रश्न क्या कहता है, नागपुरी भाषी क्षेत्र का महापर्व कौन, ठीक है, पर्व के कहल जाइला? कौन पर्व के महापर्व कहल जाइला? कर्मा, सरहुल, जितिया, दसई। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, करम को, ठीक है। 42 नंबर प्रश्न, जितिया कब मनावल जाइला? जितिया जो है कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, आश्विन में मनाया जाता है। आश्विन में हम लोग बोलते हैं कि आश्विन में मनाया जाता है। देव उत्थान कब मनाया जाता है? देव उत्थान कब मनावल जाइला? 43 नंबर जो प्रश्न है, अगहन में, ठीक है। अब अगहन जो है आपको एक वर्ग दे रहे हैं, अगहन को ये कैलेंडर में क्या बोलते हैं? सितंबर, नवंबर, दिसंबर, अक्टूबर। जल्दी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि अगहन को क्या बोला जाता है, ठीक है।
चौवालीस नंबर प्रश्न, विवाह जैसे शुभ कार्य को करने की अनुमति कौन पर्व से मांगल जाइला? ठीक है, तो विवाह जैसे शुभ कार्य को करने की अनुमति कौन पर्व से मांगल जाता है? बताइए कौन पर्व से मांगल जाता है? तो देव उत्थान से। देव उत्थान की जब पूजा की जाती है तो इससे अनुमति मांगने के लिए पूजा की जाती है कोई शुभ कार्य करने हेतु। चिकदाना कौन अंग कर गहना है? चिकदाना कौन अंग कर गहना है? तो ये ऑप्शन नंबर बी गला का। ठीक है, नेक्स्ट, रस कर मुताबिक नागपुरी लोक संगीत कई तरह कर होवेला। रस कर मुताबिक, रस कर मुताबिक नागपुरी लोक संगीत कितने प्रकार का होता है? तो ये ऑप्शन नंबर बी पाँच होता है, लेकिन जनरली सब चार बोलते हैं, लेकिन यहाँ रस कर मुताबिक पाँच होता है, इसे आप रट लेंगे। ठीक है, सैंतालीस नंबर जो प्रश्न है, फगुआ पुछारी गीत कर तुलना किससे करल जाइला? कैसे करल जाइला, मतलब ये फगुआ पुछारी की तुलना किससे किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका, कव्वाली से किया जाता है। लहसुआ गीत गावल जाइला, तो लहसुआ गीत अड़तालीस नंबर प्रश्न क्या कहता है? लहसुआ गीत कैसे जा-, गाया जाता है? तो ये लहस लहस कर गाया जाता है, ठीक है, और झुक झुक कर गाया जाता है, इसे लुझरी भी कहा जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसे सी हो जाएगा और लुझरी भी कहा जाता है। उनचास नंबर प्रश्न है, नागपुरी लोकगीत में प्रकृति के चित्रण भेटाइला, तो किस प्रकार का प्रकृति चित्रण भेटाता है नागपुरी लोकगीत में, है ना? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर, मधुर, प्रतीक और उपमान तीनों प्रकार का, है ना। पचास नंबर प्रश्न है, झिंग फुलिया कौन पहर कर गीत हके? तो झिंग फुलिया पहिल सांझा पहर कर गीत हके। माठा गीत, गीत कर संबंध केकर से है? मुंडा उरांव, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, यानी कि दोनों, यानी मुंडा और उरांव दोनों से ये माठा गीत संबंधित है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। बावन नंबर प्रश्न क्या कहता है भैया, वर्षा ऋतु में गावे वाला गीत निम्न में से आहे, मतलब वर्षा ऋतु में कौन से गीत गाया जाता है? ठीक है, तो वर्षा ऋतु में जो गीत गाया जाता है ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, पावस गीत को वर्षा ऋतु में सबसे अधिक गाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट तिरपन नंबर जो है, लहसुआ को और कौन नाम से जानल जाइला? तो लुझरी नाम से जाना जाता है, पहले ही आपको बताए थे। चौवन नंबर प्रश्न क्या कहता है, एक हरिया झिंग फूलिया पहिल सांझा गीत केकर भेद आहे, मतलब किसका भेद है ये एक हरिया झिंग फूलिया पहिल सांझा गीत? तो ये चौवन नंबर जो है आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि जनानी झूमर का ही भेद है एक हरिया झिंग फूलिया पहिल सांझा गीत, है ना। चलिए नेक्स्ट पचपन नंबर प्रश्न है, अधरतिया जनी झूमर कब और किस प्रकार गाया जाता है? अधरतिया जनी झूमर कब और किस प्रकार गाया जाता है? तो अधरतिया जो जनी झूमर है एकदम आधी रात में पूरे जोश और खरोश के साथ उच्च स्वर में यह गाया जाता है, यानी कि 55 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि सभी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। खेमटा केकर भेद है? खेमटा यानी कि जो खेमटा गीत है किसका भेद है? खेमटा किसका भेद है? ऑप्शन नंबर ए अंगनई गीत का। नेक्स्ट, दड़ई धारा केकर भेद आहे? दड़ई धारा केकर भेद आहे? तो देखिए ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा, अंगनई का ही यह एक भेद है। चलिए 58 नंबर प्रश्न की ओर देखते हैं। और ये जो है आपका क्वेश्चन कैसा लग रहा है, ठीक है, आप अच्छा लग रहा है तो कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखेंगे, है ना। एकदम बोले दिल से अगर सही लग रहा होगा प्रश्न तो सही बोलेंगे, क्योंकि सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। सारे क्लास देखकर आप वन लाइनर और mcq देखिएगा, ठीक है। 58 नंबर जो प्रश्न है, ठड़िया केकर भेद है? ठड़िया जो है किसका भेद है? तो ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा ठड़िया, ऑप्शन नंबर ए जनी झूमर का भेद है। झुमटा केकर भेद है? तो झुमटा 59 नंबर जो प्रश्न है, झुमटा डमकच कर भेद है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक है। सोहराई गीत कौन, सोहराई गीत कौन प्रधान कर गीत आहे? सोहराई गीत जो है किस प्रकार का कौन गाते हैं, मतलब कहने का मतलब पुरुष गाते हैं अत्यधिक या फिर स्त्री लोग गाती हैं। तो सोहराई गीत को सबसे ज़्यादा यानी पुरुष प्रधान यह गीत है। नेक्स्ट, अहिर समुदाय के लोग कौन पर्व को धूमधाम से मनाते हैं और गीत गाते हैं? तो देख लीजिए सोहराई गीत, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट 62 नंबर प्रश्न क्या कहता है? नागपुरी लोक संगीत में, नागपुरी लोक संगीत में कौन ऋतु का वर्णन विशेष रूप से मतलब महत्व दिया गया है? तो वर्षा ऋतु का, ठीक है। 63 नंबर प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न है, खेतों में स्त्री द्वारा गाए जाने वाले गीत कौन-कौन से होते हैं? तो जो खेत में स्त्री लोग गाती हैं गीत, वो जो गीत होता है वह गीत कौन सा होता है? तो वो पावस गीत होता है, ठीक है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, गुदना गुदवाने के पहले काजल को कौन से तेल में बनाया जाता है? तो देख लीजिए नारियल के तेल, अरंडी के तेल, सरसों के तेल या फिर तिल के तेल। किस तिल में उसको बनाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सरसों के तेल में बनाया जाता है। काजल को किसके दूध में घोला जाता है? तो किसी स्त्री के दूध में घोला जाता है, ठीक है। 66 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, जो गुदना गुदती है उसे क्या कहा जाता है या फिर उसे का कहल जाला? जो गुदना गुदती है उके का कहल जाला? तो उके मलारिन भी और शाखा भी कहल जाला। तो यहाँ शाखा है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, 67 नंबर।
निम्न में से तंतु वाद्य यंत्र कौन कौन है के? निम्न में से तंतु वाद्य यंत्र कौन कौन है के? तो निम्न में से जो है तंतु वाद्य यंत्र कौन कौन है? ऑप्शन नंबर डी सभी है, ठीक है, एक तारा, भुवांग, केंद्री। सारंगी, टोहिला और बनम कौन वाद्य यंत्र है के? सारंगी, टोहिला। अगला प्रश्न है, सारंगी, टोहिला और बनम कौन वाद्य यंत्र है के? तो किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? तो ये तंतु वाद्य यंत्र है, ठीक है। नेक्स्ट, झारखंडी वायलिन के के कहल जाइला? झारखंडी वायलिन, ये सारे आपसे, अरे सर ये क्या पढ़ाने लगे, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, आप इसे याद रखें। उनहत्तर नंबर जो प्रश्न है, झारखंडी वायलिन के के कहल जाइला? तो झारखंडी वायलिन जो है किसे कहा जाता है? तो इसे केंद्री को कहा जाता है, ठीक है, केंद्रा केंद्री। संथालों का प्रिय वाद्य यंत्र कौन सा है? तो ये भुवांग को जो है संथालों का प्रिय वाद्य यंत्र कहा जाता है, है ना। अगला जो प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न जो है क्या है? इकहत्तर नंबर प्रश्न, भक्ति संगीत में साधु संतों द्वारा उपयोग की जाने वाली जो वाद्य यंत्र है वह कौन सा है? तो एक तारा। सबसे ज़्यादा जो है एक तारा यूज करते हैं साधु महात्मा लोग, ठीक है। <clears throat> बहत्तर नंबर प्रश्न है, कठिन शैली का वाद्य यंत्र के के कहल जाइला? ठीक है, कठिन शैली का वाद्य यंत्र किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा टोहिला। नेक्स्ट तिहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्न में से प्राचीन नाम सारिंदा केकरा है? मतलब सारिंदा और किसको बोला जाता है? प्राचीन नाम सारिंदा किसका नाम है? ठीक है, तो सारंगी का ही जो प्राचीन नाम है सारिंदा है। चौहत्तर नंबर, जनजातीय समाज द्वारा विशेष अवसर पर बजाए जाने वाला वाद्य यंत्र कौन सा है? ठीक है, तो जनजातीय समाज में चौहत्तर का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, बनम को सबसे ज़्यादा अत्यधिक बजाया जाता है। कंपन के माध्यम से ध्वनि उत्पन्न की जाती है उस वाद्य वाद्य यंत्र को क्या कहा जाता है? तो ये तंतु वाद्य यंत्र कहा जाता है। नेक्स्ट छिहत्तर नंबर प्रश्न, पीट कर बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र को क्या कहा जाएगा? पीट कर जिसे बजाए जाते हैं वाद्य यंत्र को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, धनवाद, ठीक है, औनद या तालवाद, तीनों कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, नो ताल वाद्य यंत्र को ही अवनद या धनवाद कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट सतहत्तर नंबर प्रश्न, निम्न में से धार्मिक वाद्य यंत्र कौन है? तो निम्न में से धार्मिक वाद्य यंत्र जो है कौन है? तो ऑप्शन नंबर बी ढोल को धार्मिक वाद्य यंत्र कहते हैं, क्योंकि शादी विवाह में सबसे ज़्यादा ढोल ही बजते हैं। टमाक को वाद्य यंत्र कर और कौन नाम से आहे या फिर कौन नाम से जाना जाला? टमाक को और कौन नाम से जाना जाता है? ठीक है, टमाक को और किस नाम से जानते हैं हम लोग? तो नगाड़ा को ही टमाक कहते हैं। तुमदक, ठीक है, 79 नंबर जो प्रश्न है, तुमदक कौन वाद्य यंत्र का नाम है? ठीक है, तुमदक कौन वाद्य यंत्र का नाम है? क्योंकि देखिए ये लोक संगीत है, आपको लोक संगीत और लोक साहित्य दोनों से मिलाकर पढ़ने के लिए बोला गया है, तो ये लोक संगीत में है, इसलिए आप इसे एक बार पढ़ लेंगे, ठीक है, ताकि एक भी आपको प्रश्न नहीं छूटे। ऐसा कोई भी रास्ता नहीं छोड़ा गया है जिससे आपका एक प्रश्न छूटे, ठीक है, ध्यान से देखें, अच्छे से देखें। तो तुमदक कौन वाद्य यंत्र के कहल जाएला, और ये झारखंड में भी आपको काम दे देगा, nagpuri में भी काम दे देगा, ठीक है, तो ये सब आप याद रखेंगे, ठीक है। तो इसका जो है तुमदक मांदर को कहल जाएला। तुमदक किसे कहा जाता है? मांदर को कहल जाएला। नेक्स्ट, कुड़ू धातु के के कहल जाएला निम्न में से? तो कुड़ू धातु को और किस, कुड़ू धातु कौन से वाद्य यंत्र को कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा धमसा। धमसा को कुड़ू धातु कहा जाता है। धमसा को कुड़ू धातु कहा जाता है। धमसा को कुड़ू धातु कहा जाता है। नेक्स्ट 81 नंबर प्रश्न, कांसे से निर्मित वाद्य यंत्र कौन है? कांसे से निर्मित वाद्य यंत्र कौन है निम्न में से? तो देखिए थाला। नेक्स्ट, कड़ाही जैसी आकृति कौन वाद्य यंत्र होवेला? जिसका कड़ाही जैसा आकृति होता है वो कौन वाद्य यंत्र होता है? तो ऑप्शन नंबर सी धमसा का ही, ठीक है। नेक्स्ट, दुर्गा पूजा, मनसा पूजा, नटवा पूजा, पैका नृत्य में कौन वाद्य यंत्र का सबसे ज़्यादा उपयोग करल जाइला? तो ये जो है सबसे ज़्यादा जो है ढाक का यूज होता है, ठीक है। अगला प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। nagpuri क्षेत्र में प्राचीन एवं सर्वाधिक लोकप्रिय वाद्य यंत्र ना जो प्राचीन है, सबसे पुराना लोकप्रिय और जो सर्वाधिक वाद्य यंत्र है वह कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर बी मांदर है, ठीक है। फूंक कर बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र को क्या कहा जाता है? तो सुशीर वाद्य यंत्र कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, मंगल वाद्य यंत्र के की कहल जाला? जो, जो मंगल कार्यों में बजता है ना उसको कहते हैं मंगल वाद्य यंत्र। लेकिन देखिए शहनाई जब देहांत होता है उस टाइम भी बजाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है मंगल कार्य में ही इसका यूज होता है, ठीक है। सहायक वाद्य यंत्र किसे कहा जाता है या फिर के के कहल जाइला? सहायक वाद्य यंत्र के के कहल जाइला? 87 नंबर प्रश्न है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी मदन भेरी को, ठीक है। 88 नंबर प्रश्न है, विवाह के अवसर पर गाए जाने वाले गीत कौन आहे? विवाह के अवसर पर गाए जाने वाले गीत कौन गीत है, है ना? तो ऑप्शन नंबर बी औंधी गीत विवाह के अवसर पर गाया जाता है। वर्षा ऋतु के अवसर पर गाए जाने वाले गीत को का कहल जाएला? वर्षा ऋतु के अवसर पर गाने वाला जो गीत गाया जाता है उसे क्या कहा जाता है? डड़ई इधरा और कजली दोनों वर्षा ऋतु में गाया जाता है। चुमावड़ी गीत का गायन कब किया जाता है? तो चुमावड़ी गीत का गायन कब किया जाता है? तो सोहराई नृत्य में। चुमावड़ी गीत या चुमावन नहीं है, चुमावड़ी है, ठीक है। चुमावन गीत जब, जब शादी होता है, जब चुमावन टाइम होता है, ठीक है, तो उस टाइम होता है। लेकिन यहाँ चुमावड़ी गीत जो है आपका कब गाया जाता है? सोहराई में, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न है, किसान कर त्यौहार के के कहल जाएला? किसान कर, किसान कर त्यौहार के के कहल जाएला निम्न में से? तो भाई किसको कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए सोहराई को, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सोहराई, ठीक है। सोहराई परब कब मनावल जाएला? ठीक है, सोहराई बानवे नंबर प्रश्न जो है, सोहराई परब कब मनावल जाएला? अगर आप लोगों ने अभी तक क्लास नहीं देखा है, ठीक है, तो टोटल क्लास फ्री अपलोडेड है, लिंक में जाइए और टोटल क्लास वन से लेकर आपका ये आपका सिक्सटी थ्री तक टोटल क्लास हो चुके हैं। सारे क्लास को देखें, अच्छे से देखें ताकि आपको कोई डाउट ना हो और आप अच्छे से सक्सेस कर सकें, है ना। और यहाँ मैं बता दूं कि आपका जो है अगर पीडीएफ खरीदना चाहते हैं तो पीडीएफ के लिए अभी जो है ओनली कुछ दिन में ओनली थ्री नाइन्टी नाइन हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन अभी जो ऑफर प्राइस टू नाइन्टी नाइन रखा गया है सिर्फ nagpuri, अगर nagpuri और झारखंड दोनों खरीदते हैं और झारखंड का वन नाइन्टी नाइन है, ठीक है, अगर साथ में खरीदते हैं तो थ्री नाइन्टी नाइन में टोटल आपको एकदम मिल जाएंगे, ठीक है। और इस नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं double eight six three double eight four two eight one, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगला प्रश्न है तिरानवे नंबर प्रश्न, निम्न में से पशुधन से संबंधित पर्व कौन है? ये सारे प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पशुधन से संबंधित पर्व कौन सा है निम्न में से? तो तिरानवे नंबर प्रश्न का जो है सोहराई पर्व में ही गाय बैल के सींग में, गाय का सींग में मतलब कि घी लगाया जाता है, पूजन किया जाता है, ठीक है। कर्मा कौन महीना में मनावल जाएला? कर्मा जो है कौन महीना में? तो ये भादों में मनाया जाता है, ठीक है। पंचानवे नंबर प्रश्न है, हिंदू धर्म के रक्षाबंधन के समान कौन पर्व है? हिंदू धर्म के रक्षाबंधन के समान कौन पर्व है? तो कर्मा पर्व है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसका, है ना। नेक्स्ट छियानवे नंबर प्रश्न, हरियार पर्व कौन महीना में मनावल जाला? हरियार जो पर्व है कौन महीना में मनावल जाला? तो छियानवे का हो जाएगा ए सावन। देखिए हरियरी से पता नहीं चल रहा है कि सावन में ही मनाया जाता है। टूसू पर्व कब मनावल जाएला? टूसू पर्व कब मनावल जाला? संतानवे नंबर जो प्रश्न है, टूसू पर्व कब मनाया जाला? तो मकर संक्रांति के पूस महीने में, ठीक है, मकर संक्रांति के पूस महीने में। ये सब आप याद रखेंगे। अंठानवे नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई? अंठानवे नंबर प्रश्न क्या है? कौन पर्व में नंगे पांव जलते कोयला पर चलते हैं? कौन पर्व में, ठीक है, नंगे पांव जलते कोयला पर चलते हैं तो मंडा पर्व में। मंडा पर्व कब मनावल जाइला? तो मंडा पर्व जो है कब मनाया जाता है भाई? तो मंडा पर्व जो है वैशाख यानी कि अप्रैल में मनाया जाता है। सौ नंबर जो है वार्मिक समूह शिकार के के कहा जाएला? वार्मिक समूह शिकार मतलब कि किससे कहा जाता है और, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए सेंद्रा पर्व को। और ये सेंद्रा पर्व जो है प्रमुख उरांव भाई मन लोग का ये त्यौहार है, ठीक है। एक सौ एक नंबर प्रश्न, जनी शिकार और देसावली कितना वर्ष में एक बार आता है? तो बारह वर्ष में। मैं आप सोच रहे हैं कि सर ये सब क्यों बता रहे हैं, आपको सारा nagpuri के क्षेत्र के जितने सारे पर्व है ना mcq में मैं डाल दिया हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। उधर तो वन लाइनर हम लोग पढ़ ही लिए हैं, आपको एक भी जगह नहीं छोड़ा गया है भाई कि आपका कहीं से प्रश्न छूट जाए, ठीक है।
तो एकदम निफिक्र होकर क्लास कीजिए, आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। पेड कोर्सेज कोई आपको खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है, कि आप सोच रहे हैं कि पेड कोर्सेज खरीदना, नहीं, कोई जरूरत नहीं है पेड कोर्सेज खरीदने का, है ना। और 102 नंबर प्रश्न जो है, पुत्र की दीर्घ आयु की कामना के लिए कौन पर्व मनावल जाएगा? पुत्र की दीर्घ आयु की कामना के लिए कौन सा पर्व मनाया जाता है? तो इसमें बताइए कि कौन सा पर्व मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जितिया पर्व मनाया जाता है, माँ अपने बच्चों के लिए करती हैं। 103 नंबर प्रश्न है, खेतों में बीज बोने पर कौन पर्व मनाया जाता है? जब खेतों में हम लोग बीज बोते हैं उस टाइम कौन सा गीत गाते हैं? अभी हम आपको तुरंत बताए थे, ये आपको कमेंट सेक्शन में करना है। उदासी गीत, पावस गीत, जल्दी बताइए, ठीक है। और यहाँ जो है कि खेतों में बीज बोने समय कौन पर्व मनावल जाएगा? खेतों में जो बीज बोते हैं कौन सा पर्व मनाया जाता है? रोहिणी पर्व मनाया जाता है, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। चांडी पर्व कब मनावल जाएगा? तो चांडी उरांव के द्वारा मनाया जाता है और चांडी पर्व जो है आपका आश्विन माह में मनाया जाता है। नेक्स्ट, ओहिरा गीत का गायन कौन पर्व में होएला? ओहिरा गीत का गायन कौन पर्व में होला? तो ऑप्शन नंबर डी कोई पर्व नहीं, यानी कि बदना पर्व में इसका मनाया जाता है। नेक्स्ट 106 नंबर प्रश्न, निम्न में से पशु त्यौहार के के कहल जाएला? तो ये पशु त्यौहार जो है किसे कहा जाता है? ठीक है, तो यहाँ ऑप्शन नंबर बदना को ही पशु त्यौहार कहा जाता है। बुरु पर्व कब मनावल जाएला? तो बुरु पर्व कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी दिसंबर में। नेक्स्ट, जावा पर्व कब मनावल जाएला? ठीक है, 108 नंबर प्रश्न है, जावा पर्व जो है कब मनाया जाता है? तो ए भाद्रपद यानी कि भादों में मनाया जाता है आजकल। छठ पूजा कौन महीना में मनावल जाएला? छठ पूजा कौन से महीना में हम लोग मनाते हैं? ये सारे आपको, ये आप जब पढ़िएगा ना, आ, गीत पढ़िएगा ना, तो उसमें आपको पढ़ना है, ठीक है। छठ गीत कब मनाया जाता है? तो छठ गीत जो है आपका कार्तिक यानी कि अक्टूबर में मनाया जाता है। और ये आपका जो हो गया लास्ट प्रश्न है। और ये वीडियो आपको कैसा लगा, क्योंकि आप लोग के लिए जब इतना वीडियो बनता है तो बहुत मेहनत लगते हैं, ठीक है। तो यही है कि मैं आप लोग को फुल्ली सपोर्ट कर रहा हूँ, तो आप लोग का ही दायित्व बनता है, अगर आप वीडियो देख रहे हो तो अपने दोस्तों को ज़रूर बताएं, क्योंकि यहाँ फ्री क्लास हो रहे हैं, टोटल क्लास फ्री है, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ AD Jharkhand classes में कराया जा रहा है। झारखंड का भी जल्द ही क्लास स्टार्ट हो जाएगा इसके बाद, और बहुत ही बेहतरीन क्लास होगा, ठीक है। उसमें करंट अफेयर्स भी मिक्स होगा, ठीक है, बीच बीच में करंट अफेयर्स भी आपको बताया जाएगा, जैसे खेल खिला खेल खिलाड़ी, ठीक है। तो यहाँ जो है आपको करंट अफेयर्स पूरा एकदम शुरू से एक भी यहाँ प्रश्न आपको पहले डिटेल्स बताया जाएगा, ठीक है, डिटेल्स पूरा बताया जाएगा, उसके बाद आपका mcq कराया जाएगा। मतलब करंट अफेयर्स जितने हैं वो इतना अच्छा नोट्स तैयार हो रहा है कि आप लोग कह नहीं सकते, ठीक है, एकदम वीआईपी वो नोट्स हो रहे हैं, ठीक है। तो झारखंड का भी क्लास जो है फ्री होगा, nagpuri का टोटल क्लास फ्री हो चुका है, है ना। और इसके बाद शिष्ट गीत एकदम प्रारंभ हो जाएगा और 2 से 3 दिन में सारा समाप्त हो जाएगा, ठीक है।
तो चलिए 110 नंबर जो प्रश्न है, फसल कटाई के अवसर पर अगर आप मेहनत करें तो आप ला सकते हैं 90 प्लस। ये आपकी मेहनत पर डिपेंड है कि आपको 90 प्लस लाना है या फिर इतना आप सोचे ही नहीं है, है ना। तो आपकी this is ये है कि आपको मेहनत पर ये आपका डिपेंड है कि आप किस प्रकार से मेहनत कर रहे हैं, ठीक है ना। तो फसल कटाई के अवसर पर कौन नृत्य या फिर गीत गाया जाता है? तो फसल कटाई के अवसर पर जो नृत्य गीत गाया जाता है वो झूमर नृत्य होता है। और झूमर कितने प्रकार का होता है ये आप लोग को बता चुके हैं, ठीक है। तो झूमर कितने प्रकार का होता है कमेंट सेक्शन में जल्दी कमेंट करें। नटुआ नृत्य पुरुष प्रधान है, पुरुषों द्वारा स्त्री का वेशभूषा धारण किया जाता है नटुआ नृत्य में। पैका नृत्य क्या है? तो ये पुरुष प्रधान है, ढाल और तलवार लेकर सैनिक वेशभूषा में इसमें भाग लेते हैं। पगड़ी को पंचपरगना क्षेत्र में क्या कहा जिला, ठीक है, ये लास्ट प्रश्न है आपका, तो ये कालगा कहा जाता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें। और सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। अब आपका जो है यहाँ लोकगीत, ठीक है, सारा ख़त्म हो गया, जो आप बोल रहे थे सारा ख़त्म हो गया यहाँ लोकगीत। और मैं बात करूँ कि लोकगीत जो है आपका यहाँ सारा ख़त्म हुआ है, ठीक है, टोटल। तो आप बोल रहे हैं कि सर कि ये बाल गीत, सामान्य संबंधी गीत क्यों नहीं पढ़ा है, यही आपका माइंड में चल रहा होगा। तो भाई इसी में सब कवर हो गए हैं। और मैं बात करूँ कि बाल गीत एक जैसे कि गीत आता है, ठीक है, बहुत सारे गीत आते हैं, तो वो आपको खुद से पढ़ने हैं, ठीक है। लास्ट में ये गीत पढ़ा दिया जाएगा, लेकिन जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं ना लोकगीत के, टोटल पढ़ा दिए गए हैं, है ना। और नेक्स्ट क्लास है आपका, ये लास्ट क्लास है, ये टोटल क्लास एकदम कराया जाएगा धीरे धीरे, ठीक है, लेकिन 2 से 3 दिन में ख़त्म कर दिया जाएगा। टोटल क्लास करा दिए गए हैं, ठीक है, टोटल क्लास करा दिए गए हैं। पीडीएफ के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे 8863884281। एक दो क्लास छूट गया उसको ये करवाया जा रहा है। तो दोस्तों अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this video. जय हिंद, जय भारत।